खानपान से जुड़ी गड़बड़ी और खराब लाइफस्टाइल की वजह से हाई कोलेस्ट्रॉल का खतरा बढ़ जाता है। इसकी वजह से हार्ट से जुड़ी बीमारियों का खतरा भी बढ़ जाता है। बहुत ज़्यादा तला भुना और फैटी खाना खाने की वजह से आपके शरीर में बैड कोलेस्ट्रॉल बढ़ने लगता है। हमारे शरीर में दो तरह के कोलेस्ट्रॉल होते हैं, एक HDL जिसे गुड कोलेस्ट्रॉल कहा जाता है, दूसरा लो डेंसिटी लिपोप्रोटीन यानी कि LDL जिसे बैड कोलेस्ट्रॉल कहा जाता है। शरीर में बैड कोलेस्ट्रॉल बढ़ने की स्थिति को हाई कोलेस्ट्रॉल कहते हैं। बैड कोलेस्ट्रॉल बढ़ने पर हार्ट अटैक और ब्लड प्रेशर जैसी बीमारियों का खतरा बढ़ जाता है। वहीं कुछ घरेलू उपचार से बैड कोलेस्ट्रॉल को ठीक किया जा सकता है। तो चलिए आपको इस वीडियो में बताते हैं कि क्या हाई कोलेस्ट्रॉल में तुलसी और अदरक का सेवन करना सही है या नहीं। हाई कोलेस्ट्रॉल में तुलसी और अदरक का सेवन किया जा सकता है। तुलसी के पत्तों में मौजूद जेनॉल नामक तत्व और अदरक में मौजूद जिंजरोल और शोगोल नामक कंपाउंड हाई कोलेस्ट्रॉल कम करने में मदद करते हैं। तुलसी के पत्तों में एंटीबैक्टीरियल, एंटीफंगल गुण पाए जाते हैं। इसका सेवन करने से शरीर में मौजूद टॉक्सिन बाहर निकल जाते हैं और बैड कोलेस्ट्रॉल कम करने में मदद करते हैं। वहीं चलिए आपको बताते हैं कि हाई कोलेस्ट्रॉल में तुलसी और अदरक का सेवन कैसे करें। हाई कोलेस्ट्रॉल जैसी गंभीर समस्या से छुटकारा पाने के लिए तुलसी और अदरक का सेवन करने से जबरदस्त फायदे मिलते हैं। सुबह खाली पेट अदरक और तुलसी के पत्तों का पानी पीने से कोलेस्ट्रॉल कंट्रोल करने में मदद मिलती है। इसके लिए तुलसी की कुछ ताज़ा पत्तियों को साफ करके एक गिलास पानी में डालें, फिर एक टुकड़ा अदरक कूट कर इसे अच्छी तरह से उबाल लें। उबलने के बाद इसे छान लें और हल्का शहद या नींबू डालकर इसे पी लें। नियमित रूप से इसका सेवन करने से आपको हाई कोलेस्ट्रॉल की समस्या में मदद मिलेगी। उम्मीद करती हूँ आपको जानकारी पसंद आई होगी। फिलहाल हमारे इस वीडियो में इतना ही। वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।